तकरीबन एक साल पहले मैंने अपने चानल पे एक One Brand Clothing Haul आप लोगों के साथ शेयर किया था और उस पर्टिकलर वीडियो में मैंने तीन डिफरेंट चिकन कारी पीसे आप लोगों के साथ शेयर किये थे या brand अपने customers को message पे WhatsApp पे जवाब नहीं दे रहा है and customers cheated feel कर रहें ऐसे बहुत सारे comments मेरे उस वीडियो पे आये थे आज की वीडियो में मैं इन सारे comments का जवाब दूँगी आपके जितने भी doubts है नूर चिकन कारी को लेकर वो सारे doubts clear करूंगी पर ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूंगी कि ये एक sponsored वीडियो नहीं है नूर चिकन कारी शायद जानता भी नहीं है कि मैं exist करती हूँ उनका एक customer उनके बारे में review वीडियो बना रहा है आज का वीडियो भी एक haul वीडियो ही है और आज की वीडियो में आप लोगों के साथ 4 pieces शेर करूंगी जो मैंने last month नूर चिकन कारी से खरीदे थे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube चानल में तो जैसा कि मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ अपने वो 4 pieces शेर करूंगी जो मैंने इस बार नूर चिकन कारी से खरीदे अब last year के वीडियो के बाद ये पहली बार नहीं है जब मैंने नूर चिकन कारी से कुछ खरीदा है मैंने कुछ महीने पहले भी उनसे कुछ pieces खरीदे थे बट unfortunately मेरी गलती के वज़े से मैंने wrong size order किया था and क्यूंकि उनकी return policies थोड़ी different है मैं उन pieces को return नहीं कर पाईती but क्यूंकि वो pieces मेरे size के नहीं है मैंने आप लोगों के साथ वो pieces share नहीं किये है आज के वीडियो में जो pieces में आप लोगों को दिखाऊंगी वो completely मेरे size के हैं मुझे अच्छे से fit होते हैं और सिर्फ यही नहीं मैं जितने भी doubts हैं जितने भी comments मेरे last video पे आये थे उन सारे comments के जवाब इस particular वीडियो में दूँगी लेकिन वो सारी बाते करने से पहले आएए देखते हैं कि मैंने इस बार कौन कौन से pieces खरीदे हैं नूर चिकन कारी से अगर आप लोग मेरे channel पे नए हैं और आप नूर चिकन कारी के बारे में नहीं जानते हैं लेकिन majority जो कपड़े हैं चिकन कारी वोग के मेरे wardrobe में वो नूर चिकन कारी से ही है इनका Instagram handle भी है वहाँ से भी आप order कर सकते हैं या अगर आप उन लोगों में से हैं जो Instagram से order करने में comfortable नहीं है तो आप इनकी website के थ्रू भी order कर सकते हैं जो मैंने इस बार चार different pieces order किये हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को वो piece दिखाऊंगी जो बाकी तीन pieces से थोड़ा different है और मेरे चारो pieces में सबसे सस्ता है जो पहला piece है मेरे पास वो है ये lavender color का चिकन कारी short frog और ये एक full sleeves piece है जिसके अंदर sleeves पे embroidery की गई है front पे जैसा आप देख पा रहे हैं होंगे embroidery की गई है and even अगर आप नीचे की तरफ जाएंगे तो इसके ends में भी यहाँ पे embroidery की गई है and all over the kurthi यहाँ पे छोटा छोटा बुटी का काम भी दिया गया है not just in the front अगर हम back की बात करते हैं तो back में भी यहाँ पे hand embroidery की गई है और ये जैसा की मैंने बोला ये एक short kurthi है आप इसको बहुत असानी से denim के साथ wear कर सकते हैं इस haul में मैं जितने भी products आपको दिखाऊंगे उन सारी products का size XL है क्योंकि वही size है जो मैं wear करती हूँ या जो मुझे comfortably आ जाता है so yes ये है वो पहला product मैंने इस बार नूर चिकन कारी की website से खरीता है इस particular piece का जो retail price है वो है 11.99 रुपीज और ये कुछ 3 या 4 different color options में available है मेरे पास personally lavender color नहीं था कपड़ों में इसलिए मैंने ये particular shade लिया अगर हम fabric की बात करें तो ये particular piece cotton का है काफी comfortable है लेकिन stretchable नहीं है so I would suggest कि आप अपने original size का ही piece order करें क्योंकि ये stretchable नहीं है और अगर आप एक size छोटा order करते हैं तो आप comfortable नहीं रह पाएंगे fabric wise जैसा कि मैंने कहा cotton है तो काफी comfortable है wear करने में और denim के साथ आप अराम से इसको wear कर सकते हैं जो second piece मेरे पास है वो एक बहुत ही beautiful सा georget का कुरता है and ये एक full length का कुरता है मैं इसको इस तरीके से तो clearly आपको शायद ना दिखा पाऊं लेकिन आप इसे try on में देख पाएंगे ये एक full length का कुरता है and इसके front में यहाँ पे work किया गया है and जो इसका front जो bust वाला section है उस पे complete work दिया गया है again ये एक full sleeves कुरता है जिसके arms पे and towards the end wrist वाले section में भी काम किया गया है ये particular जो piece है ये golden mustard color shade में है और ये viscose georget material का बना हुआ है ये particular जो dress है वो transparent है तो अगर आप इस dress को खरीते हैं तो आपको slip इसके नीचे पहनने पड़ेगी आप इसे as it is wear नहीं कर सकते है and brand इसके साथ slip provide नहीं करता है तो yes ये है वो second product जो मैंने नूर चिकन कारी के website से इस बार खरीता है ये particular कुर्ती कुछ 6 या 7 color options में available है and इसका जो retail price है वो है 2,999 रुपीज तकरीबन 3,000 रुपे आप कह सकते हैं जूट नहीं बोलूंगी honestly ये particular piece जो है ये थोड़ा on the higher price range है बट पहनने के बाद इसकी fitting बहुत प्यारी आती है बट again I would say क्योंकि ये stretchable नहीं है तो आप अपने original size के हिसाब से ही order करें specifically because brand return नहीं करता है products को so yes ये था वो second piece जो मैंने नूर चिकन कारी की website से खरीदा next product मैं आपको दिखाऊंगी वो एक बहुत ही different से color में है मेरे wardrobe में इस color का कोई भी piece नहीं है बहुत सारे beautiful color options होते हैं नूर चिकन कारी के पास लेकिन somehow इस बार मुझे ये olive color attract किया मैंने ये olive color का viscous georget में जो की पुराने वाले कुरते का ही material है उसमें ये particular piece जो है वो purchase किया है जो last piece मैंने आपको दिखाया था वो एक dress थी जब कि ये particular piece एक कुरती है again जैसा कि आप देख सकते हैं front में पूरा काम किया गया है and काफी नीचे तक किया गया है लेकिन इसके back में सिरफ थोड़ा सा इस section में काम है इसके लावा completely plain है इसकी back even अगर हम sleeves की बात करें तो sleeves वैसे तो full sleeves है wrist के area में काम किया है and यहां पे भी थोड़ा सा work है but apart from that इसमें बहुत जादा काम जो है वो केवल front के area में ही किया गया है इस particular piece का जो retail price है वो 2499 रुपीज है and यह particular piece unlike बाकी pieces यह stretchable है body hugging piece है but again यह transparent है तो again आपको इसके नीचे slip पहननी पड़ेगी तो yes यह थी वो third कुर्ती जो मैंने इस बार नूर चिकनकारी से खरीदी है जो fourth piece मेरे पास है वो एक अंग रखा ड्रेस है और यह मलमल फाब्रिक में है piece है यह beautiful सा floral अंग रखा ड्रेस यह front में आप इसका देख पा रहे होंगे कि embroidery कैसे की गई है और बहुत pretty है लेकिन इस पूरे कुर्ते में सिरफ इतने ही area में embroidery है sleeves पे embroidery नहीं है और पूरे कुर्ते में embroidery नहीं है apart from अगर हम सिरफ ends की बात करें ends में थोड़ा बहुत embroidery का work दिया गया है लेकिन क्योंकि यह एक floral कुर्ता है इसमें overall बहुत जादे embroidery नहीं दी गई है even अगर हम back की बात करते हैं तो back में भी सिरफ इस चोटे से section में embroidery है apart from that जो है वो पूरे कुर्ते में embroidery नहीं की गई है लेकिन बहुत ही खुबसूरत सा piece है specifically मुझे इस piece का color बहुत पसंद आया apart from this color यह तीन और different colors में available है I am not sure कि यह currently available होगा या नहीं क्यूंकि मुझे तकरीबन एक महीना हो चुका है इन products को खरीदे होई but yes आपने try on portion में देखा होगा कि यह सारे products मुझ पे कैसे लगते हैं यह था वो fourth piece जो की मैंने इस बार नूर चिकन कारी से purchase किया है अब यह तो हो गए for सारे products जो मैंने इस बार नूर चिकन कारी की website से खरीदे अब आये बात करते हैं उन कुछ questions के बारे में जो मुझे अपनी last video पे मिले हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दू मैंने जो order place किया था वो 7th of August को place किया था और इसकी जो dispatch की information है वो मेरे पास 10th of August को आ गई थी और मैंने अपने products जो है वो 14th of August को receive कर लिये थे Now normally अगर आप नूर चिकन कारी की website पर जाएंगे और उनकी shipping policies देखेंगे तो नूर चिकन कारी all over India free shipping देता है और इनका जो dispatch time है वो तकरीबन 2 to 4 working days है इनके जो working days है वो Monday to Friday है तो ये Saturday Sunday को working days नहीं मानते है So yes अगर आप आज place कर रहे हैं अपना order और बीच में Saturday Sunday आ जाता है तो आपका order dispatch नहीं किया जाएगा 2 से 4 दिन working days में ही वो order dispatch किया जाएगा So usually 7 to 10 working days में आपको आपके जो products हैं वो मिल जाते हैं अब अगर हम बात करें payment terms की So ये particular जो brand है वो cash and delivery offer नहीं करता है लेकिन apart from that जितने भी online mode of transaction हो सकते हैं चाहे debit card बोलें credit card बोलें Google Pay बोलें या कोई भी और UPI का mode बोलें ये सारे mode of payments accept करता है and completely no return, no refund की policy रखता है तो अगर आपको कोई particular piece पसंद नहीं आता है तो आप उसको return करके अपने पैसे refund नहीं ले सकते हैं लेकिन क्या होगा अगर आपको कोई damaged product receive हुआ या maybe आपने कोई गलत size order किया उस situation में आप खुद इन products को नूर चिकन कारी वालों के पास वापस से ship कर सकते हैं shipping के जो charges होंगे वो as a customer आपको खुद देने पड़ेंगे आप return exchange करा सकते हैं in a different size और अगर वो particular different size या वो particular product अगर उनकी website पे उस point पे available नहीं होता है तो brand आपको एक credit note issue कर देगा जिसके मदद से आप future में brand की website से shopping कर सकते हैं लेकिन अगर आप उन लोगों में से हैं जो sure नहीं होते हैं कि product या particular piece आप पे कैसा लगेगा या अगर आप अपने size के बारे में sure नहीं है तो नूर चिकन कारी से chase करना थोड़ा hassle हो सकता है आपके लिए अगर आपको कोई damage product receive हुआ है या size exchange आप brand से कराना चाहते हैं तो आपको products receive होने के within 10 days ये जो products है वो brand के पास वापस पहुंच जाने चाहिए हैं अभी वो आपका जो exchange है उसको accept करते हैं also जो initial invoice आपको मिलती है products के साथ वो भी उस pack kit में डालने जरूरी है so honestly saying अगर आप एक ऐसे buyer है जो बहुत frequently shopping करते हैं तो ये पूरा जो exchange का system है ये थोड़ा hassle हो सकता है especially when there are brands like mintra या amazon जिससे आप असानी से exchange कर सकते हैं return कर सकते हैं या फिर reverse pick up करा सकते हैं नूर चिकन कारी की website से shop करना थोड़ा tedious जरूर है personally मुझे इनकी pieces बहुत जादा पसंद है और क्योंकि मैं एक या दो बार in fact आपका ये गलत size order कर चुकी हूं so I am pretty sure about my size और मुझे पता है कि मैं क्या order कर रही हूं that is the reason मैं इनकी website से order करती हूं otherwise I would also say कि थोड़ा tedious जरूर है and specifically जब आप किसी ऐसे एरिया में रह रहे हैं पर बहुत conveniently delivery नहीं होती है delivery कई बार 15-20 दिन भी ले ले लेती है और ऐसे situation में prepaid order पे trust करना हर बार possible नहीं होता है अगर हम fabric की बात करें तो brand बहुत clearly mention करता है कि कौन सा fabric है किस particular piece का and अगर viscous georgette mentioned है तो आपको viscous georgette ही मिलेगा अगर मल-मल mentioned है तो आपको जो kurty receive होगी वो मल-मल fabric की ही होगी personally मेरे पास बहुत सारे pieces हैं इस brand से so मुझे आज तक shrink का कोई भी issue नहीं हुआ है brand के जो sizes है वो almost I would say perfect है like अगर XL पहनती हूँ तो मैं throughout the brand XL ही पहनूँगी rarely ऐसा हुआ है मतलब हुआ तो है एक या दो बार ही हुआ है लेकिन कि मैंने Excel product order किया है और वो मेरे particular size से काफी बड़ा है but in general जो size chart mentioned है website पे उस ही के हिसाब से उसी को देखके आप अपने size के हिसाब से products order कर सकते हैं so yes ये थे सारे doubts इस brand के बारे में और मेरा जो experience था इस brand के बारे में अगर आप कुछ और पूछना चाहते हैं इस brand के बारे में या मेरे experience के बारे में about the kurtis that I've ordered तो मुझे नीचे comment section में comment करके जरूर बताईएगा मैं कोशिश करूँगी हर एक question का जवाब दे पाऊँ also मैं जरूर जानना चाहूंगी कि क्या आपने ये particular website नूर्चिकनकारी.in ट्राइ की है क्या आपने इनसे purchase किया है और अगर हा तो आपका personal experience इनके साथ कैसा रहा तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही उमीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे like जरूर कीजेगा और मेरे चानल को सब्स्रा